आपसे विवाद में तीन दोस्तों ने मिलकर करदी चौथे साथी की हत्या, चाकू से गलारेत कर युवक को मार डाला, जारी से ब्रामद हुई लाश, छेत्र में संसनी, परिजनों में कोडाम, कांड में शामिल तीन बदमाशों को पुलिस ने दबोचा, एक पिस्टल कार्टूस ब्रामद, नगर थाना चेत्र के रतनोपटी मोहला में रविवार की राद बदमाशों ने एक युवक की चाकू से गलारेत कर निर्मे हत्या कर दी, सोमवार की सुवा उसका सब एक जारी से ब्रामद किया गया, इसे चेत्र में संसनी फैल गई, सूचना पर नग पुत्र शाक के रूप में हुई है, घटना के संबन में मिर्त के पिता ने बताया कि रविवार की साम उसके पुत्र को बुलाने के लिए कुछ लोग आये थे, उन लोगों ने बताया था कि कुछ सामान की चोरी हो गई है, जिसमें आपका बेटा शामिल नहीं है, हाला कि उ का सामान कहा रखा है उन लोगों के साथ उनका बेटा चला गया कुछ देर बाद रात लगभग आट बजे उनका पुत्र वापस आ गया खाना खाकर सोने के दोरान रतनो पट्टी का रहने वाला बादल कुमार अपने एक मित्र के साथ इसकूटी से पहुचा उनके पुत्र के साथ कुछ देर बात की इसके बाद संतोस भी रात लगभग नौ बजे उन लोगों के साथ चला गया इसके बाद पूरी रात पुत्र घर वाफस नहीं लोटा रविवार की रात बादल की चचेरी बहन की शादी थी इस कारण घर के लोगों में किसी तरह की अन्होनी की अश सबी एक साथ रहते थे साथी नशापान भी करते थे रविवार की राच चारों बादल के घर के पीछे बैट कर नशापान कर रहे थे इसी बीच किसी बात को लेकर आपस में विवाद हो गया इस वजह से बादल साजन वह अक्षे ने मिलकर संतोस की हत्या कर दी एसस में बाबुराम ने बताया कि हत्याकार में शामिल रत्नो पट्टी निवासी बादल कुमार अक्षे शर्मा वजीत गाची निवासी साजन कुमार को ग्रिफतार कर लिया गया है इनके पास से एक पिस्टल वपाश गोली बढामद हुई है रंगदारी के लिए दो दिन पहले की थी फाइरिंग संतोस शाकी हत्या के मामले में गिरिफतान तीन आरोपियों में एक साजन ठाकुर शातिर बदमाश में सामिल है दो दिन पहले उसने जीतू गाची मोहला में जेनरल इस्टोर दुकानदार शियाम अगरवाल से पाँच लाग रुपे रंगदारी ही मांगी थी रुपिया नहीं देने पर साजन अपने दोस्त बादल साव जीतू गाची निवासी सिवम कुमार के साथ दुकानदार के यहां पहुच कर फाइरिंग भी की थी इस मामले में पुलिस ने सिवम को गिरफतार कर लिया था साचन और बादल को गिरफतार किया जाता इससे पहले ही दोस संतोस की गला ग्रेट कर हत्या कर दी गई सबजी बेचने का काम करता था संतोस मिर्टक संतोस तीन भाईयों में दूसरे अस्थान पर था उसकी अभी शादी भी नहीं हुई थी घटना के बाद उसकी मा सावितरी देवी बड़े भाई असोक सा छोटे भाई मुके सा का रोरो कर बुड़ा हाल है परिजिनों का कहना है कि संतोस सबजी बेचने का काम करता था पक्रे गए तीन बदमासों में जब सक्ती से पूस्ताच की गई तो पता चला कि संतोस भी चोड़ी मामले में जेल जा चुका है गिरफ्तार अक्षे के साथ संतोस काफी दिनों तक एक साथ जेल में था थानाध्यक्ष ने बताये कि सभी के आपडाधिक इतिहास को खंगाला जा रहा है